गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Raj Tribhuvan आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे अंग्रेज़ी में हम बहुत ही सही तरीके से प्रोनाउंसिएशंस कर सकते हैं और सही तरीके से प्रोनाउंसिएशंस करना क्यों ज़रूरी भी है यह भी हमें देखना चाहिए। बहुत पर्टिकुलर होना चाहिए जब आप किसी भाषा को सीखते हो या सीख चुके हो, खास करके उसके प्रोनाउंसिएशंस को लेकर, क्योंकि बहुत बार भाषा का जो लहजा होता है, बात करने का तरीका होता है, वो बहुत हद तक हमारे प्रोनाउंसिएशंस के साथ चलता है। मैं आपका ज़्यादा वक्त न लेते हुए कुछ ऐसे ट्रिक्स आपको बार-बार बताने जाऊंगा। हर रोज़ मैं आपको एक बात को लेकर आगे बढ़ने वाला हूं और आज हम लेने वाले हैं एक वर्ड जैसे MENT, जो हम गवर्नमेंट में देखते हैं या फिर अचीवमेंट में देखते हैं या फिर हम कमिटमेंट में देखते हैं, तो इसको कैसे प्रोनाउंस किया जाना चाहिए। इसको दो तरीके से प्रोनाउंस होता है। ये एक तरीका है इसका मंट के तौर पर ये प्रोनाउंस होता है मंट, और दूसरा होता है प्रोनाउंस मेंट के तौर पर। मीन्स ये मंट के तौर पर कब प्रोनाउंस होता है और मेंट के तौर पर कब प्रोनाउंस होता है, यही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ऐसी ही बहुत खूबसूरत और अच्छी बातें सीखने के लिए आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और हमारा ये पढ़ाई का सिलसिला कुछ इसी तरीके से जारी रहे। जब हम बात करते हैं कि मेंट MENT को कब यूज़ करना है, मंट बोलकर कब यूज़ करना है और मेंट बोलकर कब यूज़ करना है, तो जनरली जैसे मैं एक वर्ड बोल रहा हूँ achievement, achievement, government, commitment, acknowledgement, acknowledgement, okay मुझसे हो गया वो, एडजस्टमेंट, डिस्करेजमेंट, डिसअपॉइंटमेंट और ऐसे बहुत बहुत सारे जो वर्ड्स है जो अभी अभी मैंने कहे, इनका हर किसी का प्रोनाउंसिएशन गलत था। गलत इन द सेंस, आखिरी में जो मैंने सफिक्स यूज किया है मंट, MENT, वो मंट होना चाहिए क्योंकि उसके पहले जो वर्ड है वो कोई रूट वर्ड है। ऐसे गवर्नमेंट में govern is a root word, तो उसके बाद अगर मेंट लगता है MENT, जैसे मैं हमारी हिंदी में बात कर रहा हूँ, तो उसके बाद अगर MENT लगता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन मंट हो जाता है। जैसे government, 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 not government.
अचीव के साथ अगर हम एम ई एन टी लगाते हैं तो हो जाएगा अचीवमेंट। डिस्करेज, ये जो मूल क्रियापद है, वर्ब है, इसके साथ अगर हम एम ई एन टी लगाते हैं तो हो जाएगा डिस्करेजमेंट। एडजस्ट के साथ अगर हम एम ई एन टी लगाते हैं तो हो जाएगा एडजस्टमेंट। तो adjustment, discouragement, commitment, government, embarrassment, improvement, you know, इस तरीके से इन शब्दों के साथ जब ये M E N T suffix लग रहा है तो ये हो जाता है मंट। लेकिन कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें एम ई एन टी होता है लेकिन वो सफिक्स के तौर पर नहीं होता है। सफिक्स बोले तो आ, बढ़कर लगने वाला, आगे जो मूल क्रियापद या मूल शब्द के आगे जो लग जाता है उसको हम सफिक्स कहते हैं। लेकिन एम ई एन टी हर बार सफिक्स नहीं होता है। जैसे मैं आपको एक वर्ड बताता हूँ, garment, G A R M E N T. तो गारमेंट में जो एम ई एन टी है ये बिल्कुल भी सफिक्स नहीं है, क्योंकि गार ये कोई वर्ड नहीं है, ये कोई मूल क्रियापद नहीं है, एक सेपरेट वर्ड नहीं है, वो एक ही वर्ड है, कुल मिलाकर वर्ड है। Means garment, we say garment, we cannot say garment, जो अभी अभी हमने देखा है। वी कैनॉट से क्लेमेंट, हमें क्लेमेंट कहना पड़ेगा, C L E M E N T. Document, tournament, comment. तो ये जो वर्ड्स मैंने कहे हैं इनमें भी एम ई एन टी है, लेकिन वो मेंट के तौर पर हम इसे आ, कहते हैं और ना कि आ, मंट के तौर पर। मंट के तौर पर हम तभी प्रोनाउंस करते हैं एम ई एन टी को, सफिक्स को, जब वो किसी मूल क्रियापद के साथ या मूल शब्द के साथ आता है। वंस अगेन सिर्फ दो वर्ड्स मैं आपको बताता हूँ, government and garment. No, government and garment. तो ये फ़र्क अगर आपकी समझ में आता है तो बहुत आसानी से आप इसको समझ सकते हो, एंजॉय कर सकते हो, आपका इंटरेस्ट अंग्रेज़ी सीखने में बढ़ जाएगा। और आप जब बात करोगे, स्पीच दोगे, अपना प्रेजेंटेशन दोगे, तो वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हो सकता है, क्योंकि already English is a very universal language and nowadays there are universal and global platforms are ready for us where we are presenting ourselves. So these pronunciations are but a matter of fact. Thank you very much. अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगे तो ज़रूर इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much.